Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about Capital Smart City Overseas Prime Block H और Overseas Prime Block H जो है रिसेंटली मैंने एक ब्लॉक जी की वीडियो पोस्ट की थी, तो ब्लॉक एच जो है ये उससे बिल्कुल एडजस्टेंट वाक़ है, यानी मेन बुलेवर्ड के साथ जो दो ब्लॉक्स हैं राइट साइड पे, जो एंट्रेंस रोड वन है जिसके साथ राइट साइड पे जी ब्लॉक है, पहला ब्लॉक जिसमें टेन मरला की कटिंग्स हैं और कुछ कॉर्नर प्लॉट्स हैं जो बारह मरला के प्लॉट्स हैं। इसके अलावा जो ब्लॉक एच है वो सिर्फ एक कनाल की कटिंग्स हैं और कुछ corner plot with extra land हैं जो दो कनाल के प्लॉट्स हैं। ब्लॉक एच में ओवरऑल डेवलपमेंट की बात करें, इस वीडियो में जो मैं चीज़ें कंपेयर करूंगा कि ब्लॉक एच की लास्ट टेन मंथ्स की डेवलपमेंट और आज की डेवलपमेंट के पहले यहाँ पे क्या स्टेटस है डेवलपमेंट का, क्योंकि मेरे पास इसकी पुरानी फुटेजेस पड़ी हैं तो मैं दोनों कंपेयर करूँगा आपस में कि दोनों में क्या डेवलपमेंट में चेंजेस आए हैं। नंबर वन। नंबर टू कि Overseas Prime Block का ओवरऑल जो पोजीशन है वो एज सुन एज पॉसिबल हो सकता है कि नेक्स्ट ईयर के शुरू में हैंड ओवर कर दिया जाए, तो जिन मेंबर्स के प्लॉट ओवरसीज़ प्राइम में हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी खबर है। जहाँ तक बात है कि ओवरसीज़ प्राइम में ओवरऑल आज की डेट में अगर विजिट करते हैं तो आपको मेन बुलेवर्ड बिल्कुल कंप्लीट मिलता है और बहुत सारे ब्लॉक ऐसे हैं जिनकी तकरीबन अंदर सेवरेज का काम जो होता है, ऑप्टिकल फाइबर, सेवरेज और बेसिक नेसेसिटीज़ जो होती हैं वो कंप्लीट हो चुकी हैं। इस वक्त हम स्क्रीन में दो विंडोज़ देख रहे हैं। लेफ्ट साइड वाली जो विंडो है इसमें आपको जो फुटेज नज़र आ रही है ये आज की फुटेज है और राइट साइड वाली विंडो में जो आपको फुटेज नज़र आ रही है ये आज से तकरीबन टेन मंथ्स पुरानी फुटेज है। पहले ये जो ब्लॉक था ओवरसीज़ प्राइम, ये नेशनल गार्डन हाउसिंग स्कीम के नाम से एक सोसाइटी थी जो capital smart city ऑफिशियल्स ने एक्वायर की पूरी सोसाइटी और उसके बाद इसकी ज़ीरो से डेवलपमेंट स्टार्ट की। प्रीवियसली यहाँ पे आ, कुछ भी डेवलपमेंट नहीं हुई थी और आज की डेट में अगर आप विजिट करते हैं तो प्रॉपर आपको स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान, इवन दो कुछ स्ट्रीट्स ऐसी हैं जिन पे एसफाल्ट का काम भी हो गया है और अभी उन पर ब्लैक टॉप और कारपेटिंग काम होने के बाद ओवरसीज़ प्राइम में सेवरेज काम हो चुका है। यहाँ पे ऑलरेडी आपको बहुत सारे अगर विजिट करते हैं साइट पे तो हर स्ट्रीट पे आपको मेन होल्स नज़र आएंगे। जो वाटर सप्लाई का काम है वो भी हो चुका है। जो बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं जो डेवलपमेंट में काउंट होती हैं, नंबर वन इसके जो अर्थ वर्क होता है, फिर जो बेसिक नेसेसिटीज़ में चीज़ आती है sewerage, optical fibre, underground electricity और प्लस जो बाकी चीज़ें आती है जैसे पानी की सप्लाई, वो चीज़ें भी कंप्लीट हैं। अब ये ओवरसीज़ प्राइम की डेवलपमेंट कंपैरिजन टू बाकी ब्लॉक्स की, जैसे ओवरसीज़ टू से कंपेयर करें तो बहुत सारे लोग सवाल उठाते हैं कि ओवरसीज़ टू को पहले सेल किया गया था और इसमें डेवलपमेंट जो है वो भी नज़र नहीं आती है, वीडियोस देखने को नहीं मिलती। तो ओवरसीज़ टू ब्लॉक जो है उसकी अभी तक किसी के पास मैप नहीं है। जब ऑफिशियल मैप लॉन्च होगा उसके बाद जाहिर सी बात है कि ओवरसीज़ टू ब्लॉक की डेवलपमेंट हम कंपेयर कर पाएंगे। आज की डेट में देखते हैं तो ओवरसीज़ प्राइम का तो ऑफिशियली मैप डिक्लेयर्ड है। जब डे वन से इसको लॉन्च किया गया था तो इसको विद मैप लॉन्च किया गया था। तो ओवरसीज़ टू का जब मैप लॉन्च होगा तो उसकी डेवलपमेंट भी इसी तरह से मैं आपके सामने शेयर कर दूंगा। अब देखते हैं कि जी गूगल और सैटेलाइट पे कि ये जो एरिया ये कहाँ लोकेटेड है और इस वक्त यहाँ पे अगर मैं गूगल की इमेजेस को कंपेयर करूँ आपस में तो आपको काफ़ी हद तक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी कि ओवरसीज़ प्राइम में इस वक्त डेवलपमेंट कहाँ स्टैंड करती है। इस वक्त हम स्क्रीन पे ओवरसीज़ प्राइम का ओवरऑल मैप देख सकते हैं। जो ये मेन बुलेवर्ड, ये एंट्रेंस रोड वन है जिसकी एंट्रेंस जाकर के मैच करेगी इस ब्रिज से, जो भी executive का ब्रिज बन रहा है जिसका by the end of September hopefully completion हो जाएगी, जिसकी रिसेंटली मैंने एक वीडियो पोस्ट की है। प्लस ये Overseas Prime Block H जो है ये मेन बुलेवर्ड के साथ यहाँ पे वाक़ है।
अब देखा जाए Overseas Prime Block H में करंट स्टेटस और डेवलपमेंट तो आगे वीडियो में आप देख लेंगे, बट अगर मैप पे हम देखें इसको तो इसमें जो प्लॉट्स हैं सिर्फ एक कनाल के प्लॉट्स हैं। यानी इसके अगर हम चार साइड्स की बात करें, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, तो नॉर्थ साइड पे इसके जो सेक्टर एफ है और कुछ अपार्टमेंट बिल्डिंग वाक़ हैं। अगर हम बस बात करें इसकी ईस्ट साइड पे तो जी ब्लॉक वाक़ है जहाँ पे दस मरला की कटिंग्स हैं और कुछ मेन रोड पे कनाल की कटिंग्स भी हैं। अगर हम बात करें इसकी साउथ साइड पे तो यहाँ पे एक ब्लॉक के है। इन दोनों ब्लॉक्स की डेवलपमेंट भी नहीं हुई। बहुत सारे लास्ट वीडियो में मैंने जब बनाई थी जी ब्लॉक की तो बहुत सारे मेंबर्स ने सवाल किया था कि के ब्लॉक और जे ब्लॉक का बताएं, तो इनकी डेवलपमेंट अभी स्टार्ट नहीं हुई। और जहाँ तक बात है इस ब्लॉक की वेस्ट साइड की, तो यहाँ पे अपार्टमेंट्स बिल्डिंग है, अभी इन पे भी कंस्ट्रक्शन का काम नहीं हुआ। अगर हम इसकी गूगल अर्थ की इमेजेस को कंपेयर करें, ये इसकी प्रीवियस गूगल इमेजेस हैं, अगर आप इसको देख सकते हैं तो ये जुलाई 2020 की इमेजेस हैं। तो यहाँ पे नेशनल गार्डन जहाँ हाउसिंग स्कीम थी तो यहाँ पे प्रॉपर इसका जो गेट भी आप देख सकते हैं, जो प्रीवियस गेट था इसका, और इसके बाद आज और ये सारी रॉ लैंड थी। अगर मैं इसको कंपैरिजन करूँ आज की डेट के साथ तो आप इसको खुद टाइमलाइन को देख सकते हैं कि जनवरी में इसका स्टेटस कुछ यूँ था, जनवरी 2021 में, यानी कि मेन बुलेवर्ड पे ये जो गेट था इसको खैर तोड़ दिया गया था और प्लस यहाँ से ज़ीरो से ज़ीरो से डेवलपमेंट स्टार्ट हुई थी और ये सारी लैंड की लेवलिंग का काम का आगाज़ किया गया था। नेक्स्ट इज़ मई 2020, यानी कि फिफ्थ मंथ ऑफ 2020, यानी आज से तकरीबन तीन महीने पहले, और तब इसका स्टेटस जो था कि मेन मेन बुलेवर्ड के एसफाल्ट का काम हो चुका था, ब्लैक टॉप हो चुका था और साइड पे जो ब्लॉक एच है, ब्लॉक जी है, इन पे काफ़ी हद तक लेवलिंग प्लस स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान जो है वो भी काफ़ी हद तक क्लियर हो गया था। और ब्लॉक एच में भी हर तरफ आपको इक्वली डेवलपमेंट नज़र आती है दोनों ब्लॉक्स में। नेक्स्ट इज़ के ये है जुलाई के बाद आता है जी, सॉरी ये जुलाई 2021 की इमेजेस हैं, इसमें सारा आपको क्लियर नज़र आ रहा होगा कि यहाँ तक सारी ब्राउनिंग का काम मुकम्मल हो चुका है। और current status of development Google Earth पे भी यही जून जुलाई तक की इमेजेस अपडेटेड हैं, बाकी जो अपडेट होंगी इंशाल्लाह तो मैं नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगा तो उसमें मैं कंपैरिजन कर दूंगा। Again back to real time footage, एक जो बहुत ज़्यादा कॉमन सवाल सुनने को मिलता है regarding overseas prime and M two interchange, वो ये है कि एम टू interchange से इसका एग्जैक्ट डिस्टेंस कितना होगा। ओवरसीज़ प्राइम का जो एग्जैक्ट डिस्टेंस है, जब मास्टर प्लान को ऑफिशियली लॉन्च किया जाएगा, complete master plan of the society, उसके बाद इसका एग्जैक्ट डिस्टेंस कवर मैं कर पाऊंगा कि हाँ इसका एग्जैक्ट डिस्टेंस कितना बनता है from the main M two interchange. लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए ओवरसीज़ प्राइम की लोकेशन के हवाले से तो इसकी लोकेशन बहुत ज़्यादा लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से मुझसे अक्सर सवाल पूछते हैं लोग कि लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से smart city में फेवरेट ब्लॉक कौन सा होगा, तो I would say कि और ओवरसीज़ प्राइम सबसे फेवरेट ब्लॉक होगा। उसकी दो सिंपल सी रीज़न है। नंबर वन कि ये सराउंडेड बाय है, ये जिस तरह मार्गला का व्यू होता है साइड से हर तरफ उस तरह से है। एंड नंबर टू की काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड ब्लॉक है, यानी गोल्फ कोर्स जो इससे एडजेसेंट है गोल्फ कोर्स से भी ज़्यादा एलिवेटेड ब्लॉक है। तो जो भी इंडिविजुअल जब जाहिर सी बात है यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करेगा अपने घर की, तो एवरेज घर की जो हाइट होती है वो 28 फीट से 38 फीट होती है। तो अगर आप इस हाइट में मजीद अगर 38 फीट ऐड कर लेते हैं तो आपको पूरे गोल्फ कोर्स का व्यू होगा, बड़ा सेलिएंट तरीके से आप इसको व्यू मिलेगा आपको घर के आपकी टेरेस से। तो ये इसके ओवरसीज़ प्राइम के सबसे मेन फीचर्स में से बनता है कि ओवरसीज़ प्राइम की इसलिए लिविंग पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी वैल्यू ज़्यादा बनती है। But as per investment point of view जो ओवरसीज़ टू है वो ज़्यादा फेवरेट होगा इन द लॉन्ग रन, क्योंकि ओवरसीज़ टू जो है वो एडजेसेंट टू मोटरवे है, नज़दीक तरीन है। Overseas two and executive two ये दोनों बिल्कुल नज़दीक तरीन है मोटरवे से। अभी होपफुली अगले थ्री फोर वीक्स में जो मैप लॉन्च हो जाएगा तो मास्टर प्लान, तो उसके बाद जब इन दोनों की लोकेशन आउट होंगी तो मार्केट में जो रीसेल के हवाले से जो डिमांड है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ करेगी about overseas two and executive two. तो उसके बाद से जिन मेंबर्स के ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट वहाँ पे है उनको भी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा इस मास्टर प्लान के लॉन्च होने से। फॉर द टाइम बीइंग जो सारा इस वक्त स्टेटस है ऑन ग्राउंड वो ये है कि ओवरसीज़ प्राइम की जो मेन बुलेवर्ड एंट्रेंस रोड है उसी कंप्लीशन हो चुकी है और उससे एडजस्टेंट जो दो ब्लॉक्स हैं उनकी तकरीबन कंप्लीशन जो है वो आपके सामने आप खुद इटसेल्फ इसको देख सकते हैं। So viewers this was it from today. मैं आने वाले दिनों में ट्राई करूँगा जो बाकी ब्लॉक्स हैं ओवरसीज़ प्राइम के, जिसमें रिमेनिंग मुझे एफ ब्लॉक की बहुत ज़्यादा कॉल्स आई हैं, बहुत ज़्यादा कॉल्स आई हैं, तो उस हवाले से बनाऊँगा वीडियो, और जो बाकी ब्लॉक हैं उनका करंट स्टेटस और डेवलपमेंट उसके हवाले से भी आपको अपडेट कर दूँ। Well viewers this was it from today. अगर आपको smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है plus nine two three four five double nine double nine double eight one. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like comment and share and channel को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।